Back pain यानी कमर दर्द, जिससे कि इस दुनिया के कई मिलियंस पीपल प्रभावित है। back pain केवल बुढ़ापा में ही नहीं बल्कि जवान और बच्चों में भी देखा जाता है। यह ज़्यादातर एक ही जगह बैठे रहने से या कोई भी एक ही पोजीशन में आप रहते हैं तो यह back pain हो सकता है, या कोई हैवी लोड उठाते हैं तो उससे भी आपका back pain हो सकता है, या अदर कारण से भी हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको 15 योगा स्टेप बताऊंगा जिसके थ्रू आप back pain से रिलीफ पा सकते हैं। इस वीडियो में मैं प्रत्येक योगा का जो है स्टेप बाय स्टेप कैसे करना है ये तो मैं नहीं बता सकता क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, परंतु मैं आपको इमेज और वीडियो के थ्रू आपको ज़रूर शो करूंगा कि इस योगा को किस तरह से करना है। तो चलिए लेट्स स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट है बालासन योग। जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि आपको एक बच्चे के रूप में योगा करना है। बालासन योग को करने से शरीर का स्ट्रेचिंग बढ़ता है, साथ ही कमर की मांसपेशियों में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा से होता है और जिससे आपको back pain से रिलीफ मिलता है। सेकेंड है अधोमुख शवासन योग, जिसको इंग्लिश में डाउनवर्ड फेसिंग डॉग भी कहा जाता है। जैसा कि इसका नाम से ही पता चलता है कि डाउनवर्ड यानी आपको मुंह जो है नीचे करके रखना है और आपके फेसिंग डॉग की तरह आपको फेस जो है करना है। इस योगा स्टेप को करने से बॉडी में जो है ब्लड सर्कुलेशन अच्छा से होता है, खासकर ब्रेन में ब्लड सर्कुलेशन तेज़ी से होता है और इस योग को करने से आपके कंधे एवं पीठ में हो रहे दर्द के लिए काफ़ी लाभदायक है। इस योग को करने से आपको back pain से काफ़ी रिलीफ मिलेगी। थर्ड है सेतुबंध आसन योग, जिसको इंग्लिश में bridge pose भी कहा जाता है। जैसा कि इसका भी आपको नाम से पता कर सकते हैं कि ब्रिज यानी कि आपको एक ब्रिज के तरह योगा करना है। जैसा कि इस योग को करने से आपको जांग एवं कुल्हों एवं हैमस्ट्रिंग के साथ कमर के दर्द से भी राहत मिलता है। हैमस्ट्रिंग क्या है? हैमस्ट्रिंग एक मांसपेशी है जो तीन मांसपेशियों के एक ग्रुप से मिलकर बनता है। यह पैर के जांग के पिछले हिस्से में कुल्हे से लेकर घुटने तक होती है, जो पैर के मूवमेंट में सहायक होती है और हैमस्ट्रिंग जांग की सबसे बड़ी मांसपेशी को हड्डी से जोड़ती है। इस योगा आसन को भी, सेतुबंध आसन योगा को भी करने से आपका back pain से रिलीफ मिलता है। फोर्थ नंबर है cat cow pose. जैसे कि आपको नाम से ही देख सकते हैं गाय बिल्ली पोज, जिसको चक्रवाकासन भी कहा जाता है। इस योगा आसन को करने से शरीर के अनेक फायदे होते हैं, लेकिन खासकर यह रीढ़ की हड्डी को एक अच्छा खिंचाव देता है, साथ ही back pain and neck pain दोनों से राहत दिलाता है। इस योगा आसन को कम से कम एक मिनट तक जरूर करें आप। फिफ्थ नंबर है Triangle pose यानी त्रिकोण आसन। इस योगासन को करने से पैर, हाथ, कुल्हा एवं रीढ़ की हड्डी में खिंचाव लाता है और मजबूत भी बनाता है, जिसके फलस्वरूप आपके कमर दर्द से भी राहत मिलती है। साथ ही फिजिकल एंड मेंटल स्टेबिलिटी को बढ़ाने में मदद करती है। Triangle pose को करने से आपका पैर जो है मजबूत बनता है एवं कमर की स्ट्रेचिंग भी बढ़ता है, जिससे कि स्ट्रेचिंग बढ़ेगी तो आपका back pain से रिलीफ मिलेगा। सिक्स्थ नंबर है Sphinx Pose, जिसको सलंभा भुजंग आसन भी कहा जाता है। यह एक तरह का बैक बैंड योगा है।
इस योगासन को करने से ग्लूटस मांसपेशियों को मजबूत बनाता है, चेस्ट एवं शोल्डर्स को भी मजबूती करने के साथ साथ रीढ़ की हड्डी की फ्लेक्सिबिलिटी यानी कि लचीलेपन को बढ़ाता है और back pain से राहत मिलती है। इस पोज को कम से कम पाँच मिनट तक जरूर करना है। सेवन्थ नंबर है कोबरा पोज। जैसा कि नाम से आप सुन सकते हैं कोबरा पोज, यानी कि आप हिंदी में इसको गोहवन सांप जैसे बोलते हैं कोबरा स्नेक को, यानी कि आपको गोहवन जिस तरह से अपना छत्ता करता है उस तरह से आपको इस पोज को करना है। इस योगासन को रीढ़ की हड्डी के लचीलेपन के बढ़ाने की क्षमता के रूप में जाना जाता है। इस योगासन को करने से रीढ़ एवं कंधे को मजबूत करते हुए छाती को यह फैलाता है, जिससे फेफड़े में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा से होता है, जो कि अस्थमा के लिए भी एक चिकित्सकारी है, एवं पेट के अंगों को उत्तेजित करता है, जिससे पाचन क्रिया में भी काफ़ी सुधार होता है। इस योगासन को करने से रीढ़ की हड्डी की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ता है, जिससे आपको back pain से रिलीफ पाने में काफ़ी मददगार होता है। नेक्स्ट है एट्थ नंबर सलंभासन योग, जिसको Locust pose भी कहा जाता है या ग्रास हूपर पोज भी कहा जाता है। इस योगासन को करने से पीठ के ऊपरी हिस्से की मांसपेशियां, बाजू, पैर, बुटक का स्ट्रेंथ बढ़ता है एवं पेट की चर्बी को भी कम करने में काफ़ी मददगार होते हैं। साथ ही कमर दर्द से भी यह राहत दिलाता है। नेक्स्ट है ninth number half lord of the fishes. जैसा कि इसका इंग्लिश में बोला जाता है हाफ लॉर्ड ऑफ फिशेस, यानी अर्धमत्स्येंद्र आसन। इस योगासन को करने से आपका बाहरी कुल्हा एवं जांघों को यह फैलाता है, रीढ़ को यह लंबा करता है, कमर के हड्डियों को लचीलेपन को बढ़ाता है, जिससे कि आप कोई भी काम या करते हैं या कुछ भी करते हैं तो आपका लचीलापन अच्छा से रहेगा, तो आप काम अच्छे तरह से कर सकते हैं, आपका back pain नहीं होगा। आपकी ऊपरी पीठ हिस्सा में यह ताकत बनाता है, पावर लाती है, कंधा एवं रीढ़ की हड्डी की भी फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाता है। साथ ही आपका पाचन क्रिया में भी काफ़ी मददगार होता है। जिसका पाचन क्रिया खराब है इस योगासन को भी अपना सकते हैं। नेक्स्ट है tenth number two knee spinal twist, जिसको जथारा परिवर्तना आसन भी कहा जाता है। इस योगासन को करने से बॉडी में आपका ब्लड सर्कुलेशन अच्छा से होता है। जब आपका शरीर में बॉडी सर्कुलेशन अच्छा से होता है तो आपका Health भी बेटर रहता है। रीढ़ को खींचकर यह पीठ की मांसपेशियों को मजबूत करता है एवं लचीलेपन को बढ़ाता है, पाचन क्रिया में सुधार करता है। इंटरनल ऑर्गन्स जो है हमारे बॉडी का, उसको मसाज कर टॉक्सिन्स यानी विषाक्त पदार्थ जो है उससे मुक्त करता है। रीढ़ एवं पीठ के गतिशीलता को इम्प्रूव करता है। इस प्रकार से आपका back pain से रिलीफ मिलेगा। नेक्स्ट है eleventh number thread the needle pose, जिसको ऊर्ध्वमुखापासन भी कहा जाता है।
इस योगासन को करने से shoulders, chest, arms, neck and पीठ के ऊपरी हिस्से को यह फैलाता है। रीढ़ की हड्डी को हल्का मोड़ प्रदान करता है, स्ट्रेस मुक्त करता है। जिसको बहुत स्ट्रेस आता है, गुस्सा आता है, वो भी आप इस योगासन को अपना सकते हैं। Back pain and shoulder pains दोनों से आपको राहत मिलेगी इस योगासन को करने से। नेक्स्ट है twelfth number upward facing dog pose, जिसको ऊर्ध्वमुखा शवासन योग भी कहते हैं। इस योगासन को करने से रीढ़ की हड्डी, बाजू एवं कलाइयों को यह मजबूत करता है। Chest, lungs, shoulders and abdominal में खिंचाव लाता है, जिससे आपका पाचन क्रिया भी काफ़ी सुधार होगी। पीठ एवं कमर दर्द से यह राहत दिलाता है। नेक्स्ट योगासन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट योगासन है Reclining pigeon pose. इस योगासन को करने से आपका hips, lower back, lower body में सर्कुलेशन में काफ़ी सुधार होता है, डाइजेशन में इम्प्रूव होती है। पेल्विस एरिया जो है हमारे बॉडी में, वहाँ पे आपका ब्लड सर्कुलेशन इंक्रीज होता है, जिससे आपका back pain से भी राहत मिलेगी, क्योंकि पेल्विस एरिया में ब्लड सर्कुलेशन अच्छा से होगा तो आपका back pain यानी वेस्ट पेन से भी आपको राहत मिलेगी। आपके कूल्हों को खोलता है एवं जोड़ की मांसपेशियों को गतिशीलता एवं लचीलेपन को बढ़ाता है। नेक्स्ट योगासन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट योगासन है fourteen number standing forward bend, जिसको उत्तान आसन भी कहा जाता है। इस योगासन को करने से आपको काफ़ी फायदे होंगे। इस योगासन को करने से आपका स्ट्रेस, डिप्रेशन, ब्रेन को यह शांत करता है। जो ज़्यादा डिप्रेशन रहते हैं, स्ट्रेस में रहते हैं, इस योगासन को अपना सकते हैं। आपका डाइजेशन इम्प्रूव होगा। कमर एवं कूल्हे की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाता है। कमर एवं जांघों के दर्द से भी राहत दिलाता है। Back pain से रिलीफ पाने के लिए लास्ट है fifteenth number knees to chest with slow rock, जिसको अपना आसन भी कहा जाता है। इस योगासन को करने से पेल्विस एरिया एवं पीठ के निचले हिस्से को यह फैलाता है एवं दर्द को भी यह कम करता है। अत्यधिक क्रोध, एक्साइटमेंट, चिंता, हाई ब्लड प्रेशर को यह रिड्यूस करता है। जिसका बीपी ज़्यादा है वह इस योगासन को ज़रूर अपना सकते हैं। यदि आप थका हुआ महसूस करते हैं तो इस योगासन को कर सकते हैं, क्योंकि इस योगासन को करने से दिमाग को शांत करता है एवं बॉडी को आराम दिलाता है। तो डियर फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपने जाना पंद्रह योगा आसन जिसके थ्रू आप back pain से रिलीफ पा सकते हैं। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर लें, Facebook या Instagram पर देख रहे हैं तो फॉलो कर लें। यहाँ तक वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक के लिए खुश रहें, स्वस्थ रहें, सीखते रहें और कमाते रहें। Again thank you.